नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं SPU update YouTube channel. Maharashtra Mumbai से निकल के बड़ी खबर आ रही दुकानों को लेकर। जी हां दोस्तों, bmc ने नई गाइडलाइंस जारी किया है। नए फार्मूले से दुकानें खोल सकते हैं। हालांकि टाइमिंग वही रहेगी, सुबह 7 बजे से दोपहर के 2 बजे तक। जानेंगे इस वीडियो में विस्तार से। इससे पहले आप सभी को बता दें maharashtra Mumbai में कोरोना का आज का स्टेटस क्या है। बात करें दोस्तों, maharashtra में पिछले 24 घंटे में नए केसेस 15,077 है। वहीं एक दिन में मरने वाले की संख्या 184 है। वहीं एक दिन में ठीक होने वाले की कुल संख्या 33,000 है। अभी तक इलाज चल रहे कोरोना पेशेंटों की संख्या 2,53,367 है। अब तक राज्य में मरने वाले की कुल संख्या 95,344 पहुंच गई। बात करूं महानगर Mumbai की, Mumbai में पिछले 24 घंटे में नए केसेस 676 है। वहीं एक दिन में मरने वाले की संख्या 29 है। एक दिन में ठीक होने वाले की संख्या 5570 है। वहीं इलाज चल रहे मरीजों की संख्या 22,390 है। शहर में अब तक जान गंवाने वाले की कुल संख्या 14,826 है। बात करें दोस्तों दुकानों के लेके, अनलॉक की प्रक्रिया शुरू हो गई है। Mumbai में कोरोना के केसेस कम आने की वजह से bmc ने नई गाइडलाइंस जारी किया है। नई गाइडलाइंस के मुताबिक इमरजेंसी सर्विसेज दुकानें सुबह 7 बजे से दोपहर के 2 बजे तक खुली रहेंगी। वहीं गैर जरूरी दुकानें खोलने की भी छूट दे दी गई है। हालांकि इसके लिए ऑड इवन का फार्मूला लगाया गया है। bmc ने सड़क के दाहिने तरफ की दुकानों को सोमवार, बुधवार, शुक्रवार को खोलने की इजाज़त दी है। वहीं सड़क के बाईं तरफ की दुकानें मंगलवार, गुरुवार को सिर्फ खुलेगी। दूसरे हफ्ते में सड़क की बाईं तरफ की दुकानें सोमवार, बुधवार, शुक्रवार 3 दिन खुलेंगी, तो दाईं तरफ की दुकानें सिर्फ मंगलवार, गुरुवार को खुलेंगी। दुकानें खोलने का समय सबका सेम रहेगा, सुबह 7 बजे से दोपहर के 2 बजे तक खोल सकते हैं। वहीं वीकेंड पर यानी कि शनिवार, रविवार को केवल इमरजेंसी दुकानें खुली रहेंगी। Mumbai में कॉमर्स सर्विस, फूड डिलीवरी पहले की तरह जारी रहेगी। वहीं बात करूं दोस्तों Mumbai local train को लेकर, आम पब्लिक के लिए अभी तक कोई नियम जारी नहीं किया गया है। उम्मीद की जा रही है बहुत ही जल्द नए नियमों से आम पब्लिक local train में यात्रा कर सकते हैं। तो ये थी दोस्तों maharashtra Mumbai की अब तक की लेटेस्ट खबरें। ऐसे लेटेस्ट खबरें पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि उन्हें भी पता चले maharashtra Mumbai का क्या स्टेटस है। दोस्तों जब तक वैक्सीनेशन की प्रक्रिया पूरी नहीं हो जाती है तब तक गवर्नमेंट के गाइडलाइंस का, नियमों का पालन करिए। जब भी घर से बाहर निकलिए मास्क और सैनिटाइजर के साथ में। Thank you.